तो आपके सामने क्वेश्चन ये है कि हमारे पास 28 परसेंट एच सी एल सोल्यूशन है, 28 percent weight by weight H C L हमारे पास है और हमें 0.4 मोलर सोल्यूशन बनाना है 2 लीटर पानी में उसी 28 परसेंट एच सी एल का यूज़ करके। तो हम उस 28 परसेंट एच सी एल बॉटल में से, मान लीजिए वो सोल्यूशन हमारा बॉटल में रखा है, तो उस 28 परसेंट एच सी एल में से हम कितना एम एल लें, 2 लीटर पानी में उसको मिलाएँ, कितना एम एल हम लें 2 लीटर पानी में कि वो 0.4 मोलर का सोल्यूशन बन जाए। ओके, तो हमारे पास ये फार्मूला अवेलेबल है ऐसे सारे क्वेश्चंस के लिए। वॉल्यूम रिक्वायर्ड इन एम एल, मतलब कितना M L H C L twenty eight percent H C L का हमें चाहिए पॉइंट फोर मोलर सोल्यूशन बनाने के लिए 2 लीटर में। तो volume required in M L into percentage of solution is equals to capital M which is equals to molarity into molar mass into required volume upon density. यहाँ पे क्वेश्चन में कभी-कभी डेंसिटी की जगह स्पेसिफिक ग्रेविटी भी दिया रहता है, जिसकी वैल्यू भी क्वेश्चन में साथ में दी रहती है। तो, अ, हम, हमें पूछा यही है, अ, वॉल्यूम रिक्वायर्ड इन एम एल, तो हम कितना, अ, S twenty eight percent H C L का लेंगे ये हमसे पूछा गया है, तो इसको हम एक्स कंसिडर कर लेंगे इंटू ट्वेंटी एट, वो दिया हुआ है कि twenty eight percent H C L है। कभी-कभी क्वेश्चन में thirty seven percent H C L दिया रहेगा या सेवेंटी परसेंट एच सी एल दिया रहेगा, तो उस, उस हिसाब से इसे हम चेंज करेंगे। Is equals to zero point four molar का हमें बनाना है। इसी तरह क्वेश्चन में पॉइंट फाइव या वन मोलर का भी दे सकता है। इंटू मॉलिक्यूलर मास या मोलर मास एच सी एल का होता है thirty six point five into two, दो लीटर हमें अल्टीमेट वॉल्यूम बनाना है। अभी ये लीटर में है बट आंसर हमसे एम एल में पूछा है, तो हम इसे लास्ट में एम एल में चेंज कर देंगे, डिवाइडेड बाई 1.15 जो कि स्पेसिफिक ग्रेविटी या डेंसिटी क्वेश्चन में दी हुई है। तो हम सारे वैल्यूज़ पुट करेंगे, x into twenty eight is equals to, इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 1.46 आएगा into two divided by one point one five. Then इसके बाद इस, इसको सल-, अ, सोल्यूशन इसका करेंगे तो ये वैल्यू आएगी, और अभी भी ये चीज़ यहाँ पे लीटर में ही है। अ, फिर उसके बाद ये, फिर इसे डिवाइड करने के बाद ये आएगा, अभी भी ये लीटर में है। फिर यहाँ से 28 इधर डिव-, डिवाइड में आ जाएगा, फिर हम इसे, अ, इसका सोल्यूशन आएगा ये, अ, इसे डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू आएगी। ये वैल्यू अभी हमारी लीटर में है, अब हम इसे एम एल में चेंज करेंगे। तो जब हम लीटर से एम एल में चेंज करेंगे।